दो दिन में पाँच सौ से अधिक लोगों पर की कार्रवाई। हेलमेट ना पहनने वाले एक सौ अस्सी वाहन चालकों पर की गई कार्रवाई। अब हेलमेट पहनना है जरूरी। यातायात नियमों का उल्लंघन करने पर सख्ती से होगी कार्रवाई। bhandara जिले में पुलिस अधीक्षक का भार जब से सिंघम पुलिस लोहित मतानी ने संभाला है, तब से अवैध व्यवसायों पर कार्रवाई की जा रही है। उसी प्रकार यातायात के नियमों का पालन करने के लिए और जनता की सुरक्षा के लिए, साथ ही सड़कों पर हो रही दुर्घटनाओं को रोकने के लिए यातायात नियमों का सख्ती से पालन करें, ऐसा आदेश जारी किया था। उसी आदेशानुसार bhandara जिले के बीस से पच्चीस पुलिस कर्मचारियों पर यातायात नियमों का पालन नहीं करने पर कठोरता से कार्रवाई की व दंड किया गया। अब bhandara जिले में यातायात नियमों का पालन न करने वालों पर सख्ती से कार्रवाई की जा रही है। उसी प्रकार bhandara के राजीव गांधी चौक में जिला वाहतुक नियंत्रण शाखा के पुलिस निरीक्षक शिवाजी कदम ने अपने कर्मचारियों के साथ राजीव गांधी चौक में हेलमेट, लाइसेंस व यातायात नियमों का उल्लंघन करने वालों पर सख्ती से कार्रवाई की, जिसमें हेलमेट न पहनने वाले एक सौ अस्सी व अन्य चालीस से पचास लोगों पर कार्रवाई की गई। अब bhandara जिले में यातायात नियमों का पालन न करने वालों पर सख्ती से कार्रवाई की जा रही है और उनसे जुर्माना वसूला जा रहा है।
हेलमेट क्यों वापरना चाहिए?
सर, ये आपल्या सुरक्षेसाठी आहे।
किस तरह की सुरक्षा होती है?
हाँ?
किस तरह से सुरक्षा होती है?
सर, गाड़ी से कुछ हो गया, गिर गया।
हाँ, पुलिस विभाग एक अभियान चला रही है कि हेलमेट पहनना जरूरी है। क्या लगता है आपको, सही अभियान है?
सही है सर।